नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Mittal, director Mittal hand micro surgery centre, Vaishali Nagar, Jaipur. हम जयपुर में बहुत सारे brachial plexus कर रहे हैं और जब बहुत लोग हमारे पास आए उनके कुछ क्वेश्चन होते हैं कि सर हमारा हाथ पतला क्यों है, हमारा हाथ ऑपरेशन होने के बाद भी पतला क्यों रह रहा है, हमारा जो फिजियोथेरेपी हो रही है उसके बाद भी हाथ का जो पतलापन है वो इम्प्रूवमेंट क्यों नहीं हो रहा है, हम दवाई खा रहे हैं उससे भी जो हम किसी ने भी बताई दवाइयाँ दी हमें जिसके कारण उन्होंने कहा है कि हाथ मोटा हो जाएगा, उससे भी हाथ में कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, या हम बहुत सारी चीज़ें ट्रीटमेंट ऑयल की मसाज भी कर रहे हैं उससे भी हाथ पतला रह रहा है। इन सब चीज़ों के कारण हमारा हाथ पतला क्यों रहता है, ये सारा ट्रीटमेंट लेने के बावजूद भी brachial plexus injuries में। तो उन सबके जितने भी क्वेश्चन है वो इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे कि जिसको भी brachial plexus injury होती है उसमें हाथ जो पतला होता है वो एक स्वाभाविक है, वो एक नॉर्मल फिनोमिना है, उससे उनको डरना नहीं है। लेकिन अगर उन्होंने ऑपरेशन करा लिया या उनकी जो इंजरी है बहुत ही पतली है, नाजुक है और ज़्यादा बड़ी चोट नहीं लगी है तो उनका हाथ धीरे धीरे रिकवर हो जाता है। लेकिन ये कभी मत सोचना कि आपने ऑयल मसाज कर ली इसलिए आपका हाथ मोटा हो गया है, आपने दवाई खा ली इसलिए हाथ मोटा हो गया है, या एक्सरसाइज कर ली है उससे हाथ मोटा हो गया है, ऐसा कुछ नहीं है। हाथ पतला इसलिए होता है कि जो भी ब्रेन से करंट आ रहा है, जो मांसपेशी को आ रहा है, अगर वो करंट नहीं आ रहा है तो हाथ जो मोटा हो रहा था वो धीरे धीरे पतला हो जाता है। जैसे कि अगर आप किसी हाथ को यूज़ नहीं करोगे तो वो हाथ पतला हो जाता है। जैसे कि इसमें brachial plexus injury में उनका हाथ का मूवमेंट चला जाता है क्योंकि करंट नहीं आ रहा है, लेकिन मांसपेशी उसकी ठीक है। करंट नहीं आने के बावजूद वो मांसपेशी जो काम नहीं कर रही है उसके कारण जो ये फुलावट है ये फुलावट नहीं रहती और हाथ पतला हो जाता है। अगर ये लोगों को अगर ये बताया जाए कि फिजियोथेरेपी से ठीक हो जाएगा तो नहीं होगा, लेकिन फिजियोथेरेपी से जब उनका ठीक हो जाता है तो वो ये बोलते हैं देखो आप झूठ बोल रहे हो कि फिजियोथेरेपी से ठीक क्यों नहीं हुआ, मेरा ठीक हो गया। तो उन सब का आंसर मैं ये बता देता हूँ उनको ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जो उनकी चोट थी वो नाजुक थी, उनको करंट आ रहा था लेकिन करंट बहुत ही कम आ रहा था, लेकिन वो करंट इतना था कि मसल को स्ट्रॉन्ग कर सकता है, इसलिए उनकी मांसपेशियाँ कमज़ोर नहीं हुई और उनका जो हाथ है वो पतला नहीं हुआ या फिर वो धीरे धीरे रिकवर हो गया। तो आप सब लोगों के लिए जिनका भी हाथ पतला हो रहा है brachial plexus की इंजरी के बाद, तो उसको हाथ पतला स्वाभाविक है और अगर वो माइनर चोट है तो धीरे धीरे रिकवर हो जाता है। उसमें किसी फिजियोथेरेपी, किसी एक्सरसाइज, किसी मल्लम का रोल नहीं है। वो एक्सरसाइज सिर्फ इसलिए कर रहे होते हैं क्योंकि उससे जो करंट बचा हुआ है वो करंट आ जाए और इसलिए उनका इम्प्रूवमेंट हो जाता है। अगर वो आप घर पर भी खुद कर सकते हो, कोई भी चीज़ों को मूवमेंट कर सकते हो, किसी चीज़ को उठा सकते हो, तो वो चीज़ बेटर हो जाएगी। ऑपरेशन इसमें बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ऑपरेशन के बाद जिसमें करंट नहीं आ रहा है उसको करंट देने का ऑपरेशन किया जाता है। उससे अठारह महीने से दो साल में धीरे धीरे उसमें करंट आता है और जब उसमें करंट आने लगता है तो जो हाथ पतला होता है वो मोटा होने लगता है। तो ऐसे लोग जिनको भी brachial plexus injury है वो अपना टाइम वेस्ट ना करें ज़्यादा कि हाथ पतला देखने में और इसमें ना कि इसमें दिमाग लगाकर उनको दिमाग इसमें लगाना चाहिए कि उनकी चोट अगर सीरियस है, सीवियर है तो उनको ऑपरेशन कराकर अपना जो टाइम है वो वेस्ट ना करें और जो पतला पार्ट है वो धीरे धीरे बेटर हो सकता है। लेकिन वो पतलेपन को ऐसा ना डिसाइड करें कि मेरा रिजल्ट ख़राब हो रहा है, मैं ठीक नहीं हो रहा या फिर मेरे को कुछ और ट्रीटमेंट करना चाहिए। आप सब लोगों को ध्यान रखना है कि brachial plexus injury एक सीवियर इंजरी होती है। बहुत कम लोग ऐसा होते हैं जिनको माइनर इंजरी होने के कारण धीरे धीरे रिकवर हो जाता है, उनके कारण आप अपना ट्रीटमेंट में लेट ना करें। तो आप सबको मेरी तरफ से ये आंसर जो है, जिनका भी हाथ पतला हो रहा है या उसका क्या कारण है या उसका क्या ट्रीटमेंट है, वो मैंने इससे बता दिया है। और किस किस चीज़ों के जो मिथ हैं कि इस चीज़ों से हाथ पतला और मोटा हो जाता है और मोटा पार्ट पतला हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं। नमस्कार दोस्तों।